किशन गंज गाउं एक बहुत खुशहाल गाउं था वहां के लोग बहुत खुश दिल और मजाकिया किस्मके थे लेकिन गाउं की खुशी को उस दिन ग्रहन लग गया जब एक दिन अचानक से गाउं में चार लोगों की हत्या हो गई बेहन सुना तुने कि गाउं में किसी ने चार लोगों की हत्या कर दी है हाँ बेहन मैंने भी यही सुना है और लोग तो कह रहे हैं कि किसी भूत ने मारा है उन चार लोगों को अच्छा तुझे कैसे पता कि भूत ने मारा है उनको तुझे नहीं पढ़ता कि उन चारों लोगों के शरीर कैसे नीले पढ़ गए थे ऐसा कोई इनसान तो नहीं कर सकता अगले दिन भूत फिर से गाउं के दो और लोगों की हत्या कर देता है गाउं के लोग देहशत में आ जाते हैं सब ही और भूत की चर्चा होती है हाँ, बिल्कुल ठीक बोला बबलू ने और अगर वो तुझे खाएगा तो वो बिचारा भूत तो बद्बू से ही मर जाएगा चुप करो तुम दोनों, मेरा मजाग बना रहे हो जब भूत आएगा ना सामने, तब देखूंगी तुम दोनों को सुशीला अपना मजाग बनते देख, अपने घर के अंदर चली जाती है अरे छोड़ो सुनीला, वो तो डर के मारे घर के अंदर चुप गई कोई भूत भूत नहीं है, किसी ने अफवा पहला रखी है नहीं बबलू, मैंने कई लोगों की लाशे देखी है पर जैसी लाशे मैं अब देख रही हूँ, ऐसी मैंने पहले कभी नहीं देखी मैं तो तुझे बहुत बहादूर समझता था, तू भी डर पोग निकली, मैं देखता हूँ, कौन मुझे मारता है गाउं में फिर से वही भूत निकलता है, और भूत के रास्ते में जो आता है, भूत उसे मारता चला जाता है गाउं में हो रहे इस हत्या कांड से दुखी और परिशान होकर, गाउं का मुखिया सभी गाउं वालों को एकटा करता है और सभी गाउं वालों को अपने विचार और सुझाव देने के लिए कहता है हमें कुछ ऐसे कदम उठाने होंगे जिससे कि उस भूत को खत्म किया जा सके हाँ मुखिया जी कुछ ऐसा उपाय बताईए कि उस भूत को मारा जा सके अब तो घर से बाहर निकलने में भी बहुत डर लगता है हाँ तुम दोनों बात तो ठीकी कर रही हो हमें कुई ना कोई उपाय तो करना ही पड़ेगा मैं गाउं से बाहर इस भूत का इलाज धूनने के लिए जाता हूँ जब तक मैं गाउं में वापस ना आ जाओं तब तक इस पूरे गाउं को लॉकडाउन में रहना होगा जब तक कोई बहुत जरूरी काम ना हो तब तक कोई भी आदमी अपने घर से बाहर नहीं निकलेगा मैं उस भूत का इलाज जल्दी ही लेकर वापस लोटूंगा कुछ को अभी भी यह सब एक मजाख ही लग रहा होता है गाउं के ज्यादा तर लोग लॉकडाउन का पालन करते हैं अरे सुनीला अपना मुख्या तो डरपोक निकला कहीं भूत उसे ही अपना शिकार ना बना ले इसलिए वो गाउं छोड़ कर भाग गया अब काउं वालों को मैं बचाऊंगा मैं देखता हूं कौँ जबूत आता है मुझे मारने बबलू अपने मुख्या जी ठीक ही कह रहे हैं अगर जान प्यारी है तो घर से बाहर मत निकल नहीं तो बेवज है उस भूत का शिकार बन जाएगा भूत इतने शिकार कर चुका है कि तुझे खाकर तो डगार भी नहीं लेगा उधर भूत फिर से अपने शिकार पर निकलता है पर वे देखता है कि गाउं में तो कोई भी नहीं है अरे ये क्या आज कहा मर गए सारे गाउवाले मैंने तो अभी ज़्यादा लोगों को खाया भी नहीं कितनी देर हो गई भटकते भटकते ओह भूत से जान निकली जा रही है एक गाउं वाला भूत को दूर से देखकर भाग पड़ता है और जल्दी से अपने घर के अंदर घुसकर दर्वाजा बंद कर लेता है भूत ये देखकर समझ जाता है कि गाउं वालों ने जरूर कोई योजना बनाई है भूत कई लोगों के घर जाकर दर्वाजा खट-खटाता है पर कोई भी दर्वाजा नहीं खोलता भूत इधर उधर भटकता हुआ बबलू के घर पहुँच जाता है और बबलू के घर का दर्वाजा खट-खटाता है भाईया बहुत भूक लगी है बहुत गरीब आदमी हूँ कुछ खाने के लिए दे दो दर्वाजा खोल दो रे भाईया बुरे फसे ये तो सची में भूत है मैंने अपनी मौत को खुद ही दावत दे दी ए भगवान कैसे गलती हो गई मेरे से भूत भाईया भाईया मुझे मत मारो मुझे मत मारो तू नहीं मिलता तो मैं तो भूट से मरी ही जाता अच्छा हुआ दर्वाजा खोल दिया तूने अब मिटेगी मेरी भूख भूट बबलू को मार डालता है और उसके बाद भूट बबलू के घर से चला जाता है सुनीला घर के अंदर छुक कर ये सब होता देख रही होती है पर वो डर के कारण कुछ नहीं बोलती भूट के जाने के बाद सुनीला जोड़ जोड़ से रोने लगती है हाई इस आदमी को कितना समझाया कि घर से बाहर मत निकले पर ये मेरी सुनता ही कहा था सुनीला की रोने की आवास सुनकर कुछ गाउं वाले सुनीला के घर इखटे हो जाते हैं और उसको संभालते हैं चुप हो जा बेहन मैं तो तुझे पहले ही कहती थी कि हर चीज़ को मजाक में ले जाना अच्छी बात नहीं है अब तो भगवान ही हमें बचाएगा इस भूत के काले साई से थोड़ी ही देर में मुख्या भी सुनीला के घर पहुँच जाता है सभी गाउं वाले मुख्या जी की तरफ बड़ी उमीद से देखते हैं और पूछते हैं कि उन्होंने कोई उपाए ढूंडा भूत को खत्म करने का मुझे माफ करना मैंने कई जगा से मदद मागी पर इस भूत की काट किसी के पास भी नहीं है मुझे तो अब इस गाउं के सभी लोगों का अंति नजर आ रहा है सभी लोग बहुत दुखी होते हैं और डर जाते हैं तभी अचानक से सुनीला बोल पड़ती है मुखिया जी उस भूत को खत्म किया जा सकता है जब भूत बबलू को मारने के लिए आया था तो उसने बोला था कि अगर उसे खाना नहीं मिलता तो वो मर जाता ये तो बहुत अच्छा हुआ कि भूत ने खुद ही अपने मौत का रास्ता बता दिया सभी गाउंवाले ध्यान से सुनो चाहे कुछ भी हो जाए आज से कोई भी गाउंवाला बाहर नहीं निकलेगा पूरे गाउंग के लोगों को लौकडाउन में ही रहना होगा अगर कोई भी घर से बाहर निकला तो वो भूत उसे अपना शिकार बना लेगा गाउंग के सभी लोग मुख्या की बात से सहमत होते हैं और लौकडाउन का पालन करते हैं अगले दिन फिर से भूत अपने शिकार के लिए निकलता है और इस बार भी भूत को कोई भी आदमी घर के बाहर नहीं नजर आता भूत गाउंग वालों के घर के बाहर जाकर चिलाता है पर कोई भी बाहर नहीं निकलता भूत आवाज बदल बदल कर लोगों को फुसलाने की कोशिश करता है लेकिन इस पार कोई भी ऐसी गलती नहीं करता जैसी बबलू ने की थी भूत दो दिन तक गाउं में घूंता रहता है लेकिन उसे कोई भी आदमी नहीं मिलता जिसका वो शिकार कर सके भूत शिकार ना मिलने के कारण बहुत कमजोर पड़ जाता है और कुछ वक्त बाद वे अपनी भूक के कारण मर जाता है और इस तरह गाउं वाले नियम का पालन करके अपनी और अपने परिवार की जान को उस खूनी भूत से बचा लेते हैं